हेलो स्टुडेंट्स आज आपा करांगे ऑपरेटर्स ऑपरेटर बेसिकली आपा यूज कर दियां इंस्ट्रक्शन दे नमास दे ऑपरेटर ओ है चो कोई भी ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं यह दो चीजानों मिलके बनेया होंदा है बेसिकली किसे भी ऑपरेशन नों उपरेशन दिया परघल कर दियां ता उपरेशन नून दो चीजान दिया लोड पर दिया है उपरेटर प्लस ओपरेंट्स हुंध धीरर ओह है जो ऑपरेशन परफॉर्म कर दा है बट कोई भी ऐपरेशन एक अपरेटर ता कर सकता है जी ओदे कोल ओप्रेंट्स होन गे ता यह आप एक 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 जामपल नाल समझ देयां जी में आप एथे दे दो नमबर्स दा सम करना है अपने कोल दो नमबर है फोर और फाइव एना नूँ आप प्लस करना है ता एदे वास्ते आप प्लस सिंबल यूज करांगे ता एथे अपना प्लस की है ओप्रेंटर और फोर और फाइव आपा ओप्रेंट यूज कर देयां ता किसे भी इंस्ट्रक्शन नूँ कैलकुलेशन नूँ डन करना वास्ते जदो आपा एक ओप्रेंटर यूज कर देयां तो ओदे वास्ते आपानो ओप्रेंट्स दी लोड़ पेंदिया है हुन जदों आपा एक ओप्रेशन परफॉर्म करवाने हैं तो ओदे वीच अपने कौल एचीज आजानदी है कि आपा किन्ने नंबर ओफ ओप्रेंट यूज कर दे हैं number of operand according आपने operator नू तिन केटेगरी दे अंदर डिवाइड कर देया unary, binary और ternary जे आपने किसे भी operation दे अंदर आपने एक operator यूज कर देया ता वो आपना unary operator है जिने आपना लिखता minus 5 ता एक minus इत्थे की दास रहे हैं कि एक negative number है ता एस operator नू अपना की बोलांगे unary operator बट जदो अपना 2 operand यूज कर देया ता वोस चीज नू अपना की बोल देया binary operator मनलो अपना एक ले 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 प्लस 4 प्लस 5 हुन एस operator नू कम कर नवाज ते 2 operand चाहिए ता इत्मीन ए अपना operator की है binary operator देन लास्ट अंदा आपने को टर्नरी operator हुन टर्नरी operator अपना ओ operator है जीनू तेन ओप्रेंड दी लोड पेंदी है ता इनू अपा अग्गे चलके डिसकस कर देया हुन देखो कि जे आपा अपने operators नू केटेगराइज करिये ता आपने operator कई टाइप्स देंदे है जी में arithmetic operator, relational operator, logical operator, assignment operator, conditional operator, comma operator, unary operators and bitwise operator ता आपा one by one इननू डिसकस कर देया पहलना आपा गल कर देया arithmetic operator दी arithmetic operators, arithmetic operators एड़े है वो basic calculation दे कमान दे है एदे अंदर आपा 6 operator यूज़ कर देया plus, minus, divide, multiply और modulus, sorry 5 operator आपा एदे अंदर यूज़ कर देया इनना 5 operators नू आपा binary operator भी कह सक देया क्योंकि इना 5 नू यूज़ कर नमास ते आपा नू दो ओप्रेंट चाहिए देया ता simply आपा एनना किसे भी constant या variable नाल यूज़ कर सक देया constant मतलब आपा एननो डारेक्ट किसे value नाल भी add कर सक देया ते अपा कोई variable लेके जिमें आपा int a और b लेलेया a और b नू value देती ते अपा एनना नू variables नाल भी use कर सक देया कि इना दोना दी value पिक करे ते उनू आड करके c नू दे रे तो ये simple अपना arithmetic operator है जीदे वास्ते अपा plus symbol यूज़ कर रहे हैं then next अपने कोल ऐसे तरीके ही अपा 4-5 यूज़ कर सक देया 4 by 5 यूज़ कर सक देया 4 multiply 5 कर सक देया तो ये अपने basic operation आगे ये दे अंदर तो नू पताई होएगा कि आपने divide और modulus दे अंदर की difference है divide division करन्दा कम करदा है जदो की modulus remainder करदन्दा कम करदा है then next अपकल कर देया relational operator S category दे अंदर अपा 6 operator यूज़ कर देया जी दे अंदर अपने कोल आंदा है greater than, less than greater than equal, less than equal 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 और not equal relational operator किसे भी दो operands दे relation नूँ show करन वास्ते यूज़ होंदी है जी में अपा दो operands चेक करने है कि दोनो same है दोना जो केडा छोटा है दोनो equal है या नहीं है ता S similarity नूँ चेक करन वास्ते अपा relational operator यूज़ कर देया यह हामेशा एक expression दी form दी अंदर कम कर दिया है जड़े अपानू true और false result रिटान कर दिया है जी में अपा चेक कर रहे हैं कि 4 greater than 10 ता A अपानू result की रहेगा false क्योंकि 4 जड़ा है और 10 तो बड़ा नहीं है आपा यह थे लिखता 5 greater than 2 ता A अपानू true return करेगा आपा दे रहे हैं 6 equal equal 6 ता A भी अपानू true result return करेगा हुन देखो A नूँ भी अपा variable देना लिउज कर सक्दे हैं अपा A variable लाइस ही जी एथे अपा लेखती है A greater than B ता अपने को लेथे result की आएगा अपा C नूँ assign करेगा हुन एथे अपना A greater है ता अपना result true है ता एथे अपना true result आएगा बट एथे एक चीज दियान रखो कि अपने को लेथे अपा integer form दे अंदर एथा result हमेशा pick करांगे ता एथे अपने को जदो भी value true होएगी ता true दा मतलब की है 1 और false दा मतलब की है 0 ता एथे अपनी condition अपनी जो expression अपा दे रहे है वो अपनी true है ता अपने C दे अंदर result की जाएगा 1 ता ऐसे तरह नार अपा अपने सारे operators जड़े है यूज कर सकदे है अपा equal equal यूज कर दे है ता equal equal अपना equality चेक करन दे का मनदा है जदो की not equal अपनो ये result देन दा है कि बोथ हार if both are different then result is true otherwise false अपने arithmetic ते relational operator then next अपा discuss कर दे है logical operator logical operator किसे भी चीज नूँ logically compare करन दे का मनदा है जिमें suppose अपने को दो condition है दोना नूँ अपा merge करके चेक करना है मनलो अपने को लेथे A, B और C है तिन वेरियेबल है तिना नूँ अपा value दे रखी है suppose A equal 5 है B equal 10 है C equal 30 है clear अपा तिना चेक करना है कि अपना केड़ा वेरियेबल ग्रेटर है कि दी value highest है ता इत्थे अपानू इना दी conditions नूँ merge करना पाएगा जिमें अपानू A चेक करना पाएगा कि A, B तो भी ग्रेटर होना चाहिदा है और A, C तो भी ग्रेटर होना चाहिदा है आपा कहा सकदियाँ कि अपना A जड़ा है और greatest है अपना दोना terms नूँ add करना वासते जिड़े अपाएगा operator यूज कर दे है अपना लोजिकल ओपरेटर लोजिकल ओपरेटर अपने को तिन तरह दे हुन्दे है and or and note and की करता है and दोनो equations दे दोन्नों रिजल्ट्स दे जो भी अपना रिजल्ट आंदा है ओधे multiplication form दे अंदर आपनों output देंदा है जी में मनलों दोन्नों जे रिजल्ट अपने true है ता अपनी value true होएगी जे दोन्ना जो कोई एक वी false होगी ता अपना result जड़ा है false होजेगा clear जे दोन्नों false है ताम ही अपना result false होएगा अपने कोल value की है यह दी value है 5 अपना की दे रहे है 5 greater than 10 and 5 greater than 30 ता अपने कोल दोन्नों condition false होगी है ता अपने कोल result की आएगा false स्पोज अपना a equal 25 होंदा ता अपनी condition की हो जानी सी 25 greater than 10 and 25 greater than 30 हुन अपनी a condition ता true है ता अपनी a condition false होगी ता अपने कोल result की आएगा false ही आएगा ता as table दे according अपनों result देगा की जे सारिया values true है ता अपनी value true होगी otherwise अपनी value false होजेगी then next अपने कोल जेड़ा operator है और operator और operator की कर दा है और अपना इस तरीक के ना result दाएगा कि जे first equation अपने कोल first condition जड़ी है वो true है second अपने कोल जे false भी हो जांदी है ता भी अपने कोल result true आएगा ता अपने कोल की है अपने कोल आँ values आजांगी है कि जे अपने कोल कोई एक condition भी true होंदी है ता अपना result true होगा सिर्फ अपना false ओदों ही होएगा जदों दोनो false है ता and और और operator जड़ा है और दो statements नो merge करके अपनो result रहनदा है दो expression नो merge करके and last one अपने को लेद थे आनदा है note operator note की है note negation दा कम करता है किसे भी expression दे result नो reverse कर नमास दे अपना note यूज कर दे है जी में अपने को यह कह रहे है कि a अपने को 5 है b अपने को 10 है अपने को यह statement दे रहे है a greater than b ता अपने को result की आना चाहिए 5 greater than 10 अपने को result आएगा false but j as statement दे अगे अपना negation sign लगा दांगे ता अपने को result की होजेगा true क्योंकि जो result एधा आएगा यह उन्नू reverse कर देगा ता अपने को यह result true create होएगा ता आए तेन अपने logical operator है जड़ी relational statements नू logically check कर नवास्ति आपमा यूज कर देया